ओम छोटू आरती, ओम छोटू आरती, इसका मंत्र हम रातों भर हमने जपा है। ऐठा मत ऐठा जेबा बाबा से बच के न तो गथा जेबा, don't touch me. आरती को भी विवाह होना जरूरी है।
आरती छोटू का जो मामला है काफ़ी तूल पकड़ता जा रहा है और उसी बयान में काफ़ी सारे लोग सामने आ रहे हैं और काफ़ी सारे लोग बोल रहे हैं कि हम इंसाफ दिलाएंगे तो हम इंसाफ दिलाएंगे। एक बाबा हमारे साथ जुड़ रहे हैं जो कि बोल रहे हैं कि इनके अंदर छोटू आ रहा है और ओम शांति ओम शांति छोटू का नाम लेकर जप कर रहे हैं। बाबा, आरती छोटू का जो मामला है आप पूरी तरह से जानते हैं और आप ओम शांति शांति कर रहे हैं। जैसे देख सकते हैं इनके दृश्य अभी साफ तौर पर देख सकते हैं। बाबा, क्या आपके अंदर छोटू आ गया है?
ओम छोटू आरती, ओम छोटू आरती, इसका मंत्र हम रातों भर हमने जपा है। इसका इंसाफ अगर नहीं मिला तो don't touch me, no permission. Aarti को भी विवाह होना जरूरी है, जिसका जो हक है उसको दिलाना जरूरी है पंच परमेश्वर। अगर ऐसा नहीं होता है तो तेगालो बाबा नहीं छोड़ेंगे, don't touch me, no permission. ना रहेगा बास ना बाजेगा बांसुरी। ऐठा मत ऐठा जेबा बाबा से बच के न तो गथा जेबा, don't touch me. ये टेलर है, फिल्म का नाम है खतरों का खिलाड़ी, तोड़ना और फोड़ना। मैं हाथों का रेख लेके आपका लेख चेंज कर देता हूँ। जो भी बीमारी है ये भभूत द्वारा यहाँ तेगालो बाबा के पास में होता है ठीक।
अच्छा, आरती छोटू का मामला है, आरती को क्या इंसाफ दिलाएंगे बाबा?
जरूर दिलाएंगे, हम वहाँ पहुँचने वाले हैं। Don't touch me, no permission.
कब तक पहुंचेंगे?
हम वादा नहीं करेंगे,
जी जी।
मगर विश्वास करना है। विश्वास ही परमेश्वर है, बिना विश्वास का कुछ भी नहीं होगा। नंबर में इंतजार का मजा लीजिए। Don't touch me, no permission.
आरती को लोग गाली भी दे रहे हैं, बेस्या भी बोल रहे हैं, इस पर बाबा का क्या ख्याल है?
वो गलत है, वो गलत है, वो सत्य है, उसमें कोई असत्य नहीं। आचरण को कोई कीचड़ उछालता है। Don't touch me, no permission. बुरा ढूंढन हम चले, बुरा ना मिला कोई, जब अपने में आप पता मुझसे बुरा नहीं कोई होई। खुद बुराई दूसरे को बुरा कहती है, वही बुरा है। आरती सत्य है, वो सीता है, वो पार्वती है, उसको कोई भी आंच नहीं आएगा, क्योंकि तेगालो बाबा उसके पास मौजूद हो गए हैं, हम उसके साथ में हैं।
जी जी। अच्छा, आरती आपके अंदर छोटू कब से आया है?
कल से।
क्या कह रहा है छोटू? इंसाफ मिलेगा छोटू को? क्या क्या कह रहा है छोटू, बताइएगा थोड़ा सा खुलिया।
छोटू कह रहा है और उसका भाभी भी उसके पीछे है, उसका भाई भी है, उनका भी don't touch me होगा, don't touch me, no permission. सबका हिसाब होगा, आज नहीं होगा तो कल होगा, जरूर होगा। देर होगा, अंधेर नहीं है। ये दुनिया सत्यम शिवम सुंदरम है और सत्य तो है ही नहीं। टेढ़ बोलो या सीधा बोलो हम welcome करेंगे, मगर साजा उचित है। Don't touch me, no permission. सही से टकराव नहीं करना और सबसे भी टकराव नहीं करना। नो परमिशन, गलती की सजा है, क्षमा नहीं है।
अच्छा, आप बोल जैसे कि मालूम चला है सूत्रों से कि आरती छोटू को जो करंट लगाकर जलाया गया था, आपके जब अंदर छोटू आया तो क्या कैसे आपको मारा गया, आप बता सकते हैं ना?
भयानक रूप में, भयानक रूप में हमको बताया,
क्या? जी जी, क्या क्या बताए हैं?
दर्दनाक रूप में, मगर भेद ही भेद ना खोले। ज़्यादा हम भेद खोलना नहीं चाहते। हम एक भजन करेंगे और प्रेम से एगो भजन कैच करिए, फिर इसमें कुछ
पहले बाबा छोटू के बारे में बता दीजिए कि छोटू को कैसी मौत हुई आपके अंदर जब छोटू आ रहा है तो।
वो तो सच्चाई छुप नहीं सकती स्याही के असूलों से और खुशबू आ नहीं सकती कागज़ के फूलों से। चलवा जो हुआ है वो ओपन हो चुका है, हमको और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। और आपका विश्वास अमर है तो काम भी अमर है। हम बाबा के एगो भजन कैच करते हैं, उसी में उसका प्रवेश है।
जी जी।
ओके। सीताराम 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 कहिए, अजाही विधि राखे राम ताही विधि रहिए। मुख में हो राम नाम काम सेवा हाथ में, तू अकेला नहीं प्यारे राम तेरे साथ है। विधि का विधान जान हानि लाभ सही, सीताराम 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 कहिए। किया अभिमान तो फिर मान नहीं पाएगा, होगा प्यारे वही जो श्री राम जी को भाईगा। फल या सत्याग शोभे काम करते रहिए, अजाही विधि राखे राम ताही विधि रहिए। जिंदगी की डोर सौंपे हाथ दीनानाथ की, अब महलों में राखे चाहे झोपड़ी में वास दी। धन्यवाद निर्वाद राम राम कहिए, अजाही विधि राखे राम ताही विधि रहिए। आशा एक राम जी से दूजा आशा छोड़ दी, नाता एक राम जी से दूजा नाता तोड़ दे। साधु संग राम रंगे अंगे अंगे रमिए, आ काम रस छोड़ प्यारे राम रस don't touch मिला खिनी रहेंगे।
अच्छा बाबा, आपसे आपके अंदर जब सुनिए ना, आपके अंदर जब छोटू प्रवास कर रहा है, एक और भी सवाल है।
चल बा, welcome.
अच्छा, जो आरती छोटू ने किया, क्या इस पे जो भी जन लोग हैं उस पर क्या इसका गलत प्रभाव नहीं पड़ रहा है?
नो, कोई गलत प्रभाव नहीं होंगे, क्योंकि अपना आचरण हम खुद सुधार के रहेंगे। दूसरा को गलत हो गया उसको हम पर्दा डालेंगे, don't touch me no permission, तो आचरण सुधर जाता है, हम बिगड़ेंगे नहीं।
क्या आरती छोटू सही किए?
क्यों, क्या
12 बजे रात को किसी के घर में जाना, क्या ये सही आपको लगता है?
गलत है? ये भ्रष्ट है, मगर ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर हो भी गया तो इसका इंसाफ होंगे,
जी जी,
जरूर होंगे। ये त्रिशूल उठ चुका है।
छोटू को इंसाफ मिलेगा तुलसी के साथ।
Narendra Modi sit down. Chhotu और आरती का इंसाफ दिलवाना आपका काम है, नहीं तो तेगालवा बाबा तो है ही। Don't touch me no permission. एक कुर्सी आपको भोलेनाथ ने दी है। भोलेनाथ तीसरा नेत्र अविनाशी है, कालो काल महाकाल, वही है तेगालवा बाबा जो भस्म करता है।
जैसे कि देख सकते हैं आप इनके अंदर, जैसे कि इन्होंने बता रहे हैं कि ये मतलब कि इनके अंदर छोटू प्रवास कर रहा है और इन्होंने काफ़ी सारी खुलासा किया। आप इस वीडियो से कितना सहमत हैं आप हमें अवश्य बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।